ने भी किया था 2014 में कि आप एक बात देखेगा पिछले पांच महीने में फास्टेग आ जाता है आप कहते हैं घर पे रहो सुरक्षी तरह दूरी बना के रखो तो करोना काल में घर से बार तो जाई नहीं रहे थे फास्टेग के अचानक क्या जरूत पड़ गई 500 रुपे में मैं मास्क नहीं पहनता मैं ओपनली आपको बोलूगा नहीं पहनता और लगबग 3 करोड से जादा लोगों से मिलाओं वर्क कर रहा हूं करोना के उपर बेक से वर्ल्ड के फेमस डॉक्टर के साथ बराबर अगर है करोना तो बंगाल में रैली क्यों हो रही है अगर था करोन है तो तामिलाडू में क्यों हो रहा है ताब इनके अमिशा जी मास्क पहनते हैं क्या अन्जना सिंग पहनती है क्या आज सक में यह रूल हम जैसे सिविलियंस के लिए 2000 रुपे का चलान गाल पे चाटा नहीं लगता क्या दे दिया हम लोगों को ब्यूटी पार्लर वारे घ पेक्सी वाले घर बैठे रहे कोचिंग इस्टिटूट वाले घर बैठे रहे जिम चलाने वाले घर बैठे रहे एक कभी किरायर रुका गया लोग बरबाद हो गए बरबाद हो उनके लिए बैक अप पैकेज रहा इन्होंने बोला मुद्रा लोन दे दे दिया चलिए आप पत्रकार हैं 100 यूवक ले लिजे जो पोस्ट राजवेट हो मैं तो गोल्ड मेडलिस्ट हूं 100 गोल्ड मेडलिस्ट लेके आता हूं बताए कौन से बैंक मेरे चलूँ आपको एक को मुद्रा लोन नहीं मिलता कारण बैंक वालों को खोलाट्रियल चाहिए कोलाट्रियल हमारा विवाद नहीं है हमारा फाइट आपके साथ बैट गवर्ननस के साथ हम लोग बजाते सब की हैं हम लोग कॉंग्रेस को भी बखसते नहीं है मैं आपको बता दूँ अगर राहूल गांदी में ही दम होता है उनमें क्वालिटी होती तो हमें इनको थोड़ी जिलना पास रहे खेभ्वल आईटी की वर ही हम लोगों के साथ आई टी अर आप जो आपने बोलास सोचल मीडिया क्या हो जाएगा सोचल मीडिया में रोग दोगे तो क्या होगा बंद कर देंगे अरे जिस रोड़ फे खड़े होंगे ना वहां हाजारों लोग क्षड़े होंगे में जहां बोलना मना है आपकी जानकरी के लिए, मैं वहीं से बजाता हूँ, कौन है पंकर सिंग, राजना सिंग का बेटा, वहां के MLA कौन थी, विमला बाथम, कहां की थी, बेस्ट MLA थी, उनको हटा के राजना सिंग के बेटे को टिकट दे दिया जाता है, परिवारबाद नहीं है तब मुलाहिम सिंग आता आपको तब लालू याद आता है रूल्स ऐस टूमी मेड नॉट बाइस्ट फॉर आल वन फॉर आल फॉर वन अब देखिए बारा करोड लोग हमारे फांडिशन से जुड़े हैं इस साल के अंतक 25 करोड का टारगेट है और 2022 यूपी और 2024 अभी भी कोई काम किया हो या जो अनेजुकेटड हो अपनी गली मुले का उन सब लोगों को हम फाइट के लिए तैयार है रेबल फांडिशन उनके लिए तैयार है 97 केसे लड़ रहा हूं विनिंग रेट 100% है आज सखाहरे नहीं है जिस केस को डाया है लीगली अब यह चौ पड़े में हराएंगे इनको जवाब तो देना पड़ेगा जय हिंद जय भारत